प्रष्कॐतल 1 ओर लोग को अगी है तो अदो आप लोग भड़ लोग वादा एंड चैनेल के बार में तो मोस्पेट के बार में सवे वीड़ियो में डालूँ duas फिर से मैं बताने चाहरा हूँ, MOSFET को कहा पर यूज किया जाता है, मतलब, JOO इन चैनल MOSFET होता है, इसको कहां पर यूज किया जाता है, ठीक है। यह जो MOSFET मैंने दीखाया है, यह कहां कहां पर यूज होता है, अब लोग को पता नहीं। और पता भी है लेकिन एक बार और जान लीजिए मादर बोड में दरसल बहुत यूज होता है DDR1, DDR2 और उसके भी DDR1 के भी पीछे वाला जो मादर बोड है उसमें भी यूज के आता है समस्पेट ठीक है देखिए मैं दिखा रहा हूं यह देखिए एक DDR1 का बोड है और बिटन का इसमें भी देखिए VRM सेक्षन में मुस्पेट दिखाई दे रहा है ठीक है और देखिए मैं देखने जा रहा हूं बहुत सरा मादर बोड अपरोगों देखिए यह एक इंटल का बोड है इसमें भी बहुत सरा मुस्पेट है ठीक है दिखाई दे रहा है DDR1, DDR2, DDR3 सभी बोड में यह पाला मुस्पेट यूज होता है और कहां पर यूज होता है लैप्टोप की मादर बोड में यूज होता है ठीक है देखिए लेकिन 3rd generation की PC में आपको नहीं मिल सकता है देखिए यह 3rd generation की जो लाप्टोप PC है उसका बोड है इसमें दर असल SMD टाइप का डूएल चैनल मुस्पेट है इसके बारे में मैं बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में लेकिन यहां पर उस टाइप का मुस्पेट दीख नहीं रहा है मतलब क्या होता है जो मॉडरन बोड अब यह निकल रहा है उसमें ऐसा मुस्पेट नहीं होता है मतलब लैप्टप में ठीक है और मादार बोड में यूज होता है और देखिए मैं DDR2 बोड दिखा दे रहा हूं एक यह देखिए जेपरोनिक्स का बोड है ठीक है, जैपरोनिक्स का बोर्ड है, यह वाला DDR2 का बोर्ड है, इसमें भी देखिये बहुत सरा मॉस्पेट है, ठीक है, तो मॉस्पेट की बारे में आपको जानना और उसके काम के बारे में आपका बहुत जर्ड़ी है, इसलिए मैं दिखा रहा हूं किसी कहा कहा पर यूज होता है, देखिए, यहां पर भी मॉस्पेट यूज होता है, देखिए, यह वाला इसको मॉस्पेट कहता है, और यहां पर भी रहता है और एक मॉस्पेट, ठीक है, मतलब यह थोड़ा अलग टाइप का है, लेकिन यह हाई वाट का मॉस्पेट है, और हाई वोल्टेज में क का मसफट होता है बहुत डिजाइन का होता है अलग-अलग साइज का मसफट आता है ठीक है सिंगल चैनल में ठीक है कि और आगा करें